दोस्तों, मैं हमेशा ये कोशिश करता हूँ कि मैं आपके लिए कुछ ऐसी वीडियो बनाऊँ जिससे आपको पर्सनली बहुत बेनिफिट हो, चाहे वो फाइनेंशियल नेचर का बेनिफिट हो, चाहे वो आपके नॉलेज बेसिस बेनिफिट मिले, लेकिन अल्टीमेटली आपका बेनिफिट मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज जो मैं वीडियो बनाने वाला हूँ या जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो है Mutual funds के ऊपर। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि Mutual funds के बारे में बहुत सारी जानकारी आपको दे पाऊँ और स्पेशली उन लोगों के लिए तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है जो नए इन्वेस्टर्स हैं, इंक्लूडिंग that अगर आप स्टूडेंट हो, अगर आप कोई प्रोफेशनल भी हो, तब भी मैं जानता हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत कुछ लेकर के आया है। तो इस वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। मैं हूं सीए Devendra Raheja। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कुछ Mutual funds के बारे में। देखो, बहुत सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं कहूं तो जब भी किसी पर्सन को इन्वेस्टमेंट करनी होती है तो फिक्स्ड सोर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट होती है फिक्स्ड डिपॉजिट्स। आप फिक्स्ड डिपॉजिट कर दो, एफडी करा दो, उसमें यूजुअली आपको 6.5% या 6% के आसपास का रिटर्न मिल जाता है एनुअली। तो ये होता है रिस्क फ्री रिटर्न, यानी कि आपने ये पैसे बैंक में डाल दिए, एक फिक्स टर्म के बाद आपको 6% के इंटरेस्ट के साथ या जो भी गवर्नमेंट का एग्जिस्टिंग इंटरेस्ट रेट होगा उस रेट के साथ आपको वो अमाउंट वापस मिल जाएगी, रिम्बर्स हो जाएगी। इसके अलावा लेकिन अगर आपको लगता है कि ये 6.5% बहुत अच्छी नहीं है, आप इससे ज़्यादा इन्वेस्ट करना, मतलब इससे ज़्यादा कमाना चाहते हो, तब आपके लिए एक सेकंड ऑप्शन आता है कि क्यों ना शेयर मार्केट में इन्वेस्ट किया जाए। बट फिर एक प्रॉब्लम है कि शेयर मार्केट में हमारे पास इतनी नॉलेज नहीं है कि किस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, किस कंपनी में नहीं करनी चाहिए, किस कंपनी में कब इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, कितने परसेंटेज में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, ये नॉलेज हमारे पास नहीं है। तो इन सब के कॉम्बिनेशन को मर्ज करके एक फंड बनाया गया जिसको बोलते हैं Mutual fund. Mutual fund का नाम ही क्लियर है, म्यूचुअल फंड यानी कि पूल ऑफ फंड। अब ये पूल ऑफ फंड क्या होता है इस बात को समझिएगा। इसमें क्या होता है कि जब भी आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हो तो आपको डीमैट अकाउंट खुलवाना पड़ता है और तरह तरह की जो डिफरेंट फॉर्मेलिटीज़ हैं वो पूरी करनी होती है। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं करना पड़ता। आप किसी भी इन्वेस्टमेंट जो भी पर्सन हो उसके पास आप जा सकते हो और उससे आप Mutual funds की डिमांड कर सकते हो। म्यूचुअल फंड क्या करती है, ये एक पूल ऑफ फंड होता है, यानी कि ये एक ऐसा फंड होता है जहाँ पे बहुत सारे लोग पैसा इन्वेस्ट कर रहे होते हैं। प्लस ये जो इन्वेस्टमेंट कंपनी होती है ये एक प्रोफेशनल पर्सन को हायर करती है और उससे कहती है कि आप डिसाइड करिए कि इस पैसे को किस तरीके से हम लोग इन्वेस्ट करें जिससे हमको मैक्सिमम टू मैक्सिमम रिटर्न आए। तो बेसिकली म्यूचुअल फंड कई सारे लोगों का इकट्ठा किया हुआ फंड होता है जिसको एक प्रोफेशनल पर्सन इन्वेस्ट करता है जिससे उसको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिल सके। बट हाँ, उसका ये भी टारगेट होता है कि हमारे जो इन्वेस्टर्स हैं उनको कम से कम रिटर्न मिले। देखो भाई, सिंपल सी बात है कि अगर कोई सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट या सिक्स परसेंट का रिटर्न चाहता है तो क्यों ना वो एफडी में इन्वेस्ट करे, लेकिन वो जब उससे ज़्यादा रिटर्न चाहता है तो ये प्रोफेशनल्स की जिम्मेदारी बन जाती है, जो इन्वेस्टमेंट प्रोफेशनल्स होते हैं, फंड मैनेजर्स होते हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि एटलीस्ट कम से कम रिस्क में हम ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न दें। देखिए, जब मैं कम से कम रिस्क की बात करता हूँ तो मैं यहाँ पे बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा हूँ कि ज़ीरो रिस्क, रिस्क तो होगा। अगर आपको रिस्क नहीं चाहिए तब तो एफडी में इन्वेस्ट करो। अगर आपको बहुत सारा रिस्क चाहिए और बहुत अच्छा रिटर्न चाहिए तब आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करो। लेकिन अगर आपको फिफ्टी फिफ्टी रेशियो चाहिए, मतलब सर्टेन एक लिमिटेड रिस्क लिमिटेड रिटर्न, कोई दिक्कत नहीं है, टेन परसेंट भी चलेगा, फिफ्टीन भी चलेगा और ट्वेंटी भी चलेगा, तब उसके लिए आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हो जाता है कि आप Mutual funds में इन्वेस्ट करो। अब ये जो म्यूचुअल फंड में हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हम एक लमसम अमाउंट से करते हैं। For example five thousand, ten thousand, fifteen thousand, हम जिस तरीके से चाहें उतना इन्वेस्ट कर सकते हैं। हालांकि इसमें कुछ मिनिमम अमाउंट होती है, वो मैं आगे वाले वीडियो में, आने वाले वीडियो पार्ट में मैं डिस्कस करूंगा। लेकिन आप चाहते हो तो आप एक लमसम अमाउंट जमा कर देते हो, उस अमाउंट के बेसिस पे आपको कुछ यूनिट्स अलॉट हो जाती है। ये जो यूनिट्स अलॉट होती हैं उसको हम लोग एनएवी के बेसिस पे यूनिट्स अलॉट कराते हैं। अब ये एनएवी क्या होती है? जैसे शेयर मार्केट होता है बिल्कुल वैसे ही एनएवी भी होती है। शेयर मार्केट में क्या होता है कि आप किसी शेयर प्राइस पे शेयर को खरीदते हो, वैसे ही हमारे यहाँ पे जो फंड मैनेजर होते हैं वो अपने फंड्स को इस तरीके से डिवाइड करते हैं कि वो फॉर एग्जांपल सिक्सटी परसेंट इक्विटी में डाल दिया, फोर्टी परसेंट डिबेंचर्स में डाल दिया, या यूँ कह लो कि कुछ पैसा मैंने रिलायंस में डाल दिया, कुछ पैसा मैंने टाटा में डाल दिया, कुछ पैसा मैंने दूसरी कंपनी में डाल दिया, तो कुछ पैसा मैंने तीसरी कंपनी में डाल दिया, यानी कि मैंने बहुत सारे फंड्स में बहुत सारी कंपनियों में अपनी इन्वेस्टमेंट कर दी। ऐसा तो नहीं होगा कि डूबेंगे तो सभी डूबेंगे, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होगा। तो इससे क्या होता है कि चलो अगर दो चार कंपनियां डूब भी रही हैं तो बाकी कंपनी उसको कवर कर लेती हैं। तो जब हम उनकी वैल्यूज़ निकालते हैं तो उस वैल्यू के बेसिस पे एनएवी डिसाइड की जाती है। अब वो बन जाती है जैसे कि शेयर प्राइस होती है वैसे एक एनएवी प्राइस होती है जिस पे Mutual funds आपको मिल जाते हैं। अब दूसरी बात आती है शेयर मार्केट में क्या होता है कि आप जब आओ, जब निकालो, जब डालो, वैसा ही बिल्कुल म्यूचुअल फंड में भी है, यानी कि यहाँ पे भी कुछ भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं है कि आपको कोई रेस्ट्रिक्शन हो निकालने और मतलब विड्रॉ करने में और डिपॉजिट करने में। बट हाँ, इसमें यह कहा जाता है मोस्ट ऑफ the funds ये रूल लगा देते हैं कि अगर आप एक साल से पहले अपने फंड्स को विड्रॉ करोगे तो हम आपको एग्जिट लोड देंगे, यानी कि एग्जिट चार्ज हम लगाएंगे वन परसेंट। कुछ लगाते हैं, सब नहीं लगाते हैं। पॉइंट आता है कि आखिर हम म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट क्यों करें? तो भाई सिंपल सी बात है कि हमें चाहिए ग्रोथ, हमें चाहिए अपने फंड्स की ग्रोथ। अब ये ग्रोथ कैसे मिलेगी? मैंने अभी आपको बताया कि यहाँ पे हमारे पास रिस्क थोड़ा ज़्यादा होता है तो कंपनियां इक्विटीज़ में इन्वेस्ट करती हैं, डिफरेंट डिफरेंट के शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करती हैं, तो उनसे हमको रिटर्न मिल जाता है। दूसरी चीज़ डाइवर्सिफिकेशन। आपके पास यहाँ पे कई सारी कंपनियों का ग्रुप होता है, उसमें जाकर के आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको रिटर्न पाने के जो चांसेस होते हैं वो थोड़े ज़्यादा होते हैं। नेक्स्ट चीज़ आता है प्रोफेशनल मनी मैनेजमेंट, यानी कि यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको अपने पैसों को जा करके इन्वेस्टमेंट कंपनी को दे देना है। अब ये इन्वेस्टमेंट कंपनी डिसाइड करेगी कि उसको किस तरीके से इन्वेस्ट करने हैं। देखो, कोई भी इन्वेस्ट कंपनी सक्सेसफुल तभी होगी जब वो अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न कमा के देगी। तो बट ऑब्वियसली चीज़ है, आप ऐसी जगह इन्वेस्ट करोगे जो कंपनी आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न करे। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा पॉजिटिव फैक्टर लेकर के आता है कि हर म्यूचुअल फंड कंपनी ये सोचती है कि हम अपने क्लाइंट को ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न दें। अगर वो ज़्यादा रिटर्न देगी तभी उनकी दूसरी पॉलिसी बिकेगी, तभी आप जा करके उनसे म्यूचुअल फंड्स की डिमांड करोगे। तो प्रोफेशनल पर्सन इतने एजुकेटेड होते हैं, इतने नॉलेजेबल होते हैं कि वो इसी तरीके से इन्वेस्टमेंट करते हैं। दूसरी चीज़ जैसे मैंने बताया आपको, कन्वीनियंस एंड फ्लेक्सिबिलिटी। यहाँ पे आपके पास पूरा ऑप्शन है कि जैसे चाहो, जितना चाहो, जब चाहो इन्वेस्ट करो, जब चाहो विड्रॉ करो। बट हाँ, मैं उस रेस्ट्रिक्शन को फिर से रिपीट करूंगा कि कुछ कंपनी ये कहती हैं कि अगर आप एक साल से पहले विड्रॉ करोगे तो हम आपसे कुछ एग्जिट चार्ज लेंगे, लेकिन कुछ कंपनी कहती हैं, सब नहीं कहती हैं। दूसरी बात हम करते हैं, अब पॉइंट ये है कि अब चलो ठीक है, मुझे इन्वेस्टमेंट करना है म्यूचुअल फंड में। देखो एक चीज़ मैं बहुत क्लियर बता दूं, ऐसे कोई कह दे कि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना है तो आप चल पड़े म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करने, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। सबसे पहले आपको एक फाइनेंशियल गोल डिसाइड करना पड़ेगा कि आखिर आप इन्वेस्टमेंट क्यों करना चाहते हो। आपको लगता है कि 10 साल के बाद मुझे एक घर खरीदना है, आपको लगता है कि 2 साल के बाद मुझे एक कार खरीदनी है, आपको लगता है कि आपकी फैमिली में आपकी डॉटर के लिए या अपने बच्चों के लिए आपको एजुकेशन के लिए कुछ फंड्स चाहिए, तो आपको एक गोल डिसाइड करना पड़ेगा। उस गोल के बेसिस पे आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको फंड्स कैसे इन्वेस्ट करने हैं। आपको लॉन्ग टर्म नेचर के लिए इन्वेस्ट करना है, शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है, मीडियम टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है, कब तक आपको कब कब पैसे चाहिए। तो ये सारी चीज़ें अगर आप एक अच्छे एडवाइज़र को बताओगे तो उसके हिसाब से वो आपको एक अच्छा प्लान दे पाएगा। अगर आपको लगता है कि आपको अच्छे एडवाइस की ज़रूरत है तो आप हमारे पास भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, हम आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा जो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है कि हम इन्वेस्टमेंट कितने रुपए से कर सकते हैं, तो अब इससे अच्छा क्या चाहिए। आप चाहो तो एज लो एज 500 रुपीज़ से इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। ऑल्दो कुछ कंपनीज आपको 100 रुपीज़ की भी परमिशन देती हैं कि आप 100 रुपये से भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अब बताओ और क्या चाहिए, यानी कि मिनिमम से मिनिमम अमाउंट से भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो और मैक्सिमम टू मैक्सिमम रिटर्न भी कर सकते हो। होपफुली आपको यहाँ तक की बातें समझ में आई होंगी। फिर भी अगर आपको लगे कि कुछ और भी इंटरेस्टिंग चाहिए तो मुझे अपडेट ज़रूर करते रहा कीजिए और मेरे अप्रिसिएशन के लिए इस।